हेलो नमस्कार दोस्तों, welcome study2.0। आज है 24 अगस्त। 24 अगस्त से जितने भी Current Affairs के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सभी क्वेश्चन पे डिस्कस करेंगे। और अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो आज का जो वीडियो है बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है, तो पूरा वीडियो बहुत ही ध्यान से देखना, ठीक है। तो चलते हैं आज के जो पहले प्रश्न। आज का जो हमारा पहला प्रश्न है दोस्तों वो ये है कि जी ट्वेंटी संस्कृत समूह की चौथी बैठक का कहाँ आयोजित की गई। तो जो जी ट्वेंटी जी संस्कृत समूह की चौथी बैठक का आयोजन कहाँ किया गया है, तो इसका जो है चौथी बैठक का जो आयोजन है वो वाराणसी में किया गया है। तो इसका ऑप्शन नंबर भी सही है, वाराणसी। वाराणसी में इसका आयोजन किया गया है संस्कृत समूह की चौथी बैठक। आपसे पूछेगा अगर फर्स्ट बैठक कहाँ पे हुई, तो इसको खजुराहो जो कि मध्य प्रदेश में है यहाँ पे बताएंगे। अगर आज संस्कृत समूह की दूसरी बैठक आपसे पूछे तो ये भुवनेश्वर उड़ीसा में हुई है। और तीसरी बैठक संस्कृत समूह की वो हम्पी कर्नाटक में हुई। तो तीनों पॉइंट को याद रखेंगे। और चौथी जो हुई है वो अभी वाराणसी में हुई है, याद रखेंगे। चलते हैं आगे बढ़ते हैं। अगला हमारा क्वेश्चन ये है पॉइंट कि एससीओ की पहली सांस्कृतिक राजधानी आपसे पूछे तो वाराणसी बताएंगे। और एससीओ 2023 का जो मेज़बान देश है वो भारत है। भारत इसका मेज़बान देश है 2023 में, ठीक है। और एससीओ की जो, जो मुख्यालय है एससीओ का वो बीजिंग में है जो कि चीन में है, ठीक है। और एससीओ का नौवां सदस्य अभी ईरान बना है, याद रखेंगे सभी पॉइंटों को। आगे बढ़ते हैं। अगला हमारा पॉइंट ये है कि जो पंद्रहवें हॉकी विश्व कप 2023 की विजेता टीम रही है वो जर्मनी रही है, याद रखेंगे जर्मनी इसकी विजेता टीम रही है। और जो उप विजेता टीम रही है वो बेल्जियम रही है। और जो इसका आयो-, आयोजन हुआ था वो राउरकेला उड़ीसा में हुआ था, बिरसा मुंडा स्टेडियम। ये भी याद रखेंगे कि कहाँ पे हुआ था, किस स्टेडियम में, बिरसा मुंडा स्टेडियम में, जो कि उड़ीसा के राउरकेला में स्थित है। ये पॉइंट को नोट करके रखेंगे। चलते हैं आगे बढ़ते हैं। अगला हमारा क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 2 है, हाल ही में चर्चा में रहा कावेरी जल विवाद का संबंध किन राज्यों से है? तो जो कावेरी जल विवाद है ये दक्षिण, जो कावेरी जो नदी है ये दक्षिण भारत की गंगा है, ठीक, याद रखेंगे। और जो इसका उद्गम होता है ये ब्रह्मगिरी पर्वत जो कोडागू जिला है वहाँ से होता है, ठीक, कर्नाटक में स्थित है। और ये वर्ष भर बहने वाली नदी है, इसको भी याद रखेंगे, वर्ष भर बहने वाली नदी है। तो इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन नंबर सी सही है, तमिलनाडु और कर्नाटक के बीच इसका विवाद है, ठीक, कावेरी जल विवाद। इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी सही है, याद रखेंगे। चलते हैं आगे बढ़ते हैं।
अगला हमारा जो पॉइंट है ये कि हेमवती और काबिनी किसकी सहायक नदी है? तो ये कावेरी की सहायक नदी है, याद रखेंगे। और जो तीन ग्रेमी पुरस्कार जीतने वाला एकमात्र भारतीय आपसे पूछे कौन है, ये रिकी केस है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखेंगे, ठीक है। अगला जो हमारा ये पॉइंट है कि विश्व की पहली लिविंग हेरिटेज यूनिवर्सिटी का दर्जा किसे प्रदान किया गया? तो इसका जो राइट आंसर है विश्व भारती, जो कि कोलकाता में है, ठीक है। रविन्द्रनाथ टैगोर ने इसकी स्थापना की थी, ये भी याद रखेंगे, रविन्द्रनाथ टैगोर ने इसकी स्थापना की थी। आगे बढ़ते हैं, अगला हमारा पॉइंट ये है कि जो बार्ड चैटबॉट किसने लॉन्च किया है? तो ये गूगल ने लॉन्च किया है। गूगल ने जो बार्ड चैटबॉट है इसको लॉन्च किया है। और आपसे अगला पॉइंट ये पूछ सकता है कि चैट जीपीटी, जो चैट जीपीटी है किसने लॉन्च किया है? तो ओपन एआई ने लॉन्च किया है। दोनों ही पॉइंट बहुत ही महत्वपूर्ण है, याद करके रखेंगे। चलते हैं आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर हमारा तेरह है, थ्री नंबर का, जो फाइववें, जो पाँचवें नंबर का राष्ट्रीय ई गवर्नेंस सेवा वितरण आकलन के अनुसार अधिकतम सेवाएं प्रदान करने वाला राज्य कौन सा है, आपसे पूछेगा। तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए सही है, मध्य प्रदेश। ऑप्शन नंबर ए सही है इसका, मध्य प्रदेश जो है जो ई सेवा प्रदान करने वाला पहला राज्य जो राज्य है वो मध्य प्रदेश है, याद करके रखेंगे। चलते हैं आगे बढ़ते हैं। अगला पॉइंट हमारा यह है, प्रधानमंत्री द्वारा जल जन अभियान का शुभारंभ कहाँ किया गया, पूछ सकता है। तो ये माउंट आबू में, जो कि राजस्थान में, याद रखेंगे राजस्थान माउंट आबू में इसका जो शुभारंभ किया गया है। अगला पॉइंट ये भी पूछ सकता है कि रणजी ट्रॉफी 2023 की विजेता टीम कौन सी रही है? तो सौराष्ट्र रही है। किसे हरा हराकर? पश्चिम बंगाल को। पश्चिम बंगाल को हराकर जो है सौराष्ट्र इसकी टीम विजेता बनी थी। आगे बढ़ते हैं। अगला पॉइंट हमारा यह है कि नीति आयोग का जो नया सीईओ किसे नियुक्त किया गया है? तो कई बार बता चुक बता चुका हूँ, बीवीआर सुब्रमण्यम इसके नए सीईओ हैं और जो इसके उपाध्यक्ष हैं नीति आयोग के ये सुमन बेरी हैं। याद रखेंगे, दोनों ही पॉइंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर हमारा फोर ये है कि हाल ही में जो डिजी यात्रा सुविधा पाने वाला पूर्वोत्तर जो पूर्वोत्तर पहला हवाई अड्डा कौन सा है? पूर्वोत्तर पहला हवाई अड्डा आपसे पूछे तो कौन सा है? तो ये गुवाहाटी में है, स्थित है, ठीक है। इसका राइट आंसर गुवाहाटी है, गुवाहाटी इसका राइट आंसर है। जो ये पाने वाला ये है ना, डिजी यात्रा सुविधा पाने वाला पूर्वोत्तर का पहला हवाई अड्डा जो है ये गुवाहाटी का है, जिसका नाम है गोपीनाथ बारदोलाई हवाई अड्डा, ठीक है जी। जो डिजी सेवा का शुभारंभ यहीं पर हुआ है और इसकी शुरुआत जो की है वो नागरिक विमानन मंत्रालय ने की है। और जो नागरिक विमानन मंत्रालय है ज्योतिरादित्य सिंधिया, सभी पॉइंट को याद रखेंगे। ज्योतिरादित्य सिंधिया जो हैं वो हमारे नागरिक विमानन मंत्रालय हैं।
ठीक है, तो इसका राइट आंसर गुवाहाटी है, याद रखेंगे गुवाहाटी इसका राइट आंसर है। आगे बढ़ते हैं, अगला हमारा पॉइंट ये है कि प्रित्जर आर्किटेक्चर पुरस्कार 2023 किसे दिया गया? डेविड चिपरफील्ड को दिया गया है, याद रखेंगे। विश्व का पहला लंबा प्लेटफॉर्म पूछेगा तो इसको कमेंट बॉक्स में बताइए, मैंने कल भी इसको डिस्कस किया था और आगे भी डिस्कस कर चुका हूं, तो इसको कमेंट बॉक्स में बताइए कि विश्व का सबसे लंबा प्लेटफॉर्म कौन सा है। तो अगला हमारा पॉइंट यह है कि मूल गीत श्रेणी का ऑस्कर पुरस्कार किसे दिया गया 2023 में? तो इसका जो राइट आंसर है नाटू नाटू को दिया गया है, आर आर फिल्म के लिए, ठीक है, ये सॉन्ग, ठीक है। अगला जो हमारा पॉइंट है कि व्यास सम्मान 2023 किसे मिला? तो ये ज्ञान चतुर्वेदी को मिला, याद रखेंगे ज्ञान चतुर्वेदी को मिला है। चलते हैं आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर हमारा फाइव है, जो दक्षिण पूर्व एशिया का सबसे बड़ा विलवणीकरण संयंत्र कहाँ स्थापित किया गया? तो इसका जो राइट आंसर है, इसका right answer Tamil Nadu, option number B है, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है, याद रखेंगे, ठीक है। तो इसका जो, जो यह दक्षिण पूर्वी एशिया का, दक्षिण पूर्वी एशिया का राज्य है, ठीक है, सबसे बड़ा बिलौनी संयंत्र स्थापित किया गया है तमिलनाडु में, और जो तमिलनाडु के सीएम है वो स्टालिन ने इसे जो स्थानीय जो स्टालिन है उन्होंने स्थापित किया है, तो याद रखेंगे। आगे बढ़ते हैं, अगला हमारा पॉइंट ये है कि जो सरस्वती सम्मान 2022 किसे दिया गया है? तो शिव शंकरी को दिया गया है, जो कि पागल खाना के लिए दिया गया है। उपन्यास पागल खाना के लिए शिव शंकरी को सरस्वती सम्मान 2022 दिया गया है। अगला पॉइंट ये है कि सुंदरजा आम का जीआई टैग किसे मिला? जो सुंदरजा आम है इसका जीआई टैग मध्य प्रदेश को दिया गया है, याद रखेंगे। अगला पॉइंट यह है कि वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2023 में भारत की रैंक क्या है? ये सारे पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट नोट करके रखेंगे। तो इसका जो राइट आंसर है 126 नंबर पे है जी, भारत के 126 नंबर पे। चलते हैं आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर हमारा छः है, सिक्स नंबर का पूछेगा हाल ही में सिंगापुर मैथ ओलंपियाड में रजत पदक जीतने वाले राजा अनिरुद्ध श्रीराम का संबंध किस राज्य से है? तो इसका जो राइट आंसर है, इसका right answer option number C Andhra Pradesh का राइट आंसर है। जो राजा अनिरुद्ध श्रीराम हैं जो आंध्र प्रदेश के हैं, ये चौथी क्लास के स्टूडेंट थे, ठीक, याद रखेंगे। इन्होंने सिंगापुर मैथ ओलंपियाड में रजत पदक जीता है। कौन सा पदक पूछेगा तो रजत पदक इसी ने जीता है और इसमें कुल बत्तीस देशों ने भाग लिया था। याद रखेंगे सारे पॉइंटों को, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला, याद रखेंगे। चलते हैं आगे बढ़ते हैं, अगला पॉइंट यह है कि सिम्बैक्स, जो सिम्बैक्स युद्धाभ्यास होता है, युद्धाभ्यास है ये, तो ये जो है ये भारत और सिंगापुर के बीच हुआ है सिम्बैक्स युद्धाभ्यास। और बोल्ड कुरुक्षेत्र जो युद्धाभ्यास है, ठीक है, जो युद्ध अभ्यास बोल्ड कुरुक्षेत्र है वो भारत और सिंगापुर के दोनों बीच, दोनों जो है भारत और सिंगापुर के बीच हुए हैं। अगला पॉइंट ये महिला जो आईपीएल 2023 में पहले संस्करण की विजेता टीम रही थी तो मुंबई रही थी। जो महिला जो आईपीएल हुआ था 2023 में ये पहला संस्करण है और इसकी जो विजेता टीम है वो मुंबई है, ठीक, ये भी याद रखेंगे। अगला पॉइंट ये है कि जो मिशन आर्टेमिस टू के तहत चंद्रमा पर जाने वाली पहली अंतरिक्ष यात्री आपसे पूछ सकता है तो ये क्रिस्टीना कोच है, याद रखेंगे। क्रिस्टीना कोच जो है आर्टेमिस जो मिशन सेकेंड के तहत चंद्रमा पर जाने वाली पहली महिला अंतरिक्ष यात्री हैं क्रिस्टीना कोच। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर हमारा सात है कि विश्व जल सप्ताह 2023 कब मनाया गया? विश्व जो जल सप्ताह है 2023 ये मनाया गया है 20 से 24 अगस्त के बीच, जो कि इसका ऑप्शन नंबर सी सही है, सी इसका ऑप्शन नंबर सी सही है, ठीक है। इसकी जो शुरुआत हुई उन्नीस सौ इक्यानवे में हुई और जो इसकी इस बार की थीम है 2023 की थीम इसकी है तो ये है जो सीड्स ऑफ चेंज, इसकी जो थीम है जो 2023 की, याद रखेंगे। विश्व जल स्तनपान दिवस की जो मनाया गया इसकी थीम ये है कि सीड्स ऑफ चेंज, याद रखेंगे। चलते हैं आगे बढ़ते हैं। अगला पॉइंट हमारा यह है कि फेमिना जो मिस इंडिया 2023 की विजेता कौन रही, तो जो फेमिना जो मिस इंडिया 2023 की विजेता रही है वो नंदिनी गुप्ता रही हैं, याद रखेंगे नंदिनी गुप्ता। अगला पॉइंट यह है कि जो प्राचीन वस्त्र कला माता नी जो पछेड़ी का जीआई टैग किस राज्य को मिला, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखेंगे। जो माता नी पछेड़ी जो डीआई जीआई टैग है वो गुजरात राज्य को दिया गया है, गुजरात राज्य का ये जीआई टैग है, याद रखेंगे। चलते हैं आगे बढ़ते हैं। अगला पॉइंट हमारा है कि जल शक्ति मंत्रालय द्वारा जारी जल निकायों की पहली गणना के अनुसार सर्वाधिक जलाशय वाला राज्य कौन सा है, तो यह है वेस्ट बंगाल, ठीक है, वेस्ट बंगाल है, पश्चिम बंगाल, याद रखेंगे। अगला पॉइंट यह है कि कोलकाता बंदरगाह से पहली बार किस देश के लिए पहला मालवाहक जहाज M B I T T line भेजा गया, तो ये म्यांमार है, याद रखेंगे, म्यांमार देश के लिए इसको भेजा गया, भारत से म्यांमार गया है, याद रखें कोलकाता बंदरगाह से। तो चलते हैं अगले बढ़ते हैं। अगला हमारा क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर हमारा आठ ये है कि जो हाल ही में दस दिवसीय थिरु ओणम महोत्सव 2023 कहाँ प्रारंभ किया गया? थिरु ओणम जो 2023 कहाँ जो प्रारंभ किया गया है, तो इसका जो राइट आंसर है, इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर क्या होने वाला है, याद रखें, इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ये सही है, केरल। केरल राज्य में भी मनाया गया है, थिरुओणम 2023 का शुभारंभ किया गया है, ठीक है। ये जो है 20 से 31 अगस्त तक चलेगा, ये भी याद रखेंगे, 20 से 31 अगस्त चलेगा। ये जो है केरल में जो फसल उत्सव होता है इससे मनाया जाता है, ठीक। ये राजा महाबली की घर वापसी के याद में मनाया जाता है, ये भी याद रखेंगे। चलते हैं आगे बढ़ते हैं। अगला हमारा पॉइंट है कि चलने का जो अधिकार देने वाला पहला राज्य आपसे पूछ सकता है, तो चलने का जो अधिकार देने वाला पहला राज्य है वो है पंजाब, याद रखेंगे। अगला पॉइंट हमारा यह है कि जी ट्वेंटी में जी सेवन शिखर सम्मेलन, जो उनचासवें नंबर का जी सेवन शिखर सम्मेलन 2023 का आयोजन कहाँ किया गया है, तो ये जापान में किया गया है, याद रखेंगे, जापान में इसका आयोजन किया गया है। आगे बढ़ते हैं। अगला पॉइंट यह है किस देश के हैरिस पार्क का नाम बदलकर लिटिल इंडिया किया गया है, तो इस सिडनी देश का जो हैरिस पार्क है उसका नाम बदलकर लिटिल इंडिया कर दिया गया है, याद रखेंगे। अगला पॉइंट यह है कि जो प्रधानमंत्री ने नए संसद भवन का उद्घाटन कब किया है, ये इसकी डेट क्या है, तो ये जो 28 मई 2023 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने जो हमारे नए संसद भवन का उद्घाटन किया है 28 मई 2023 को, याद रखेंगे, ये डेट याद रखेंगे, पूछेगा परीक्षा में तो 28 मई 2023 बताएंगे। चलते हैं आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर हमारा 9 है, हाल ही में, हाल ही में विश्व एथलेटिक्स संघ के उपाध्यक्ष पद पर किस भारतीय को नियुक्त किया गया? जो विश्व एथलेटिक संघ के उपाध्यक्ष के पद पर किस भारतीय को नियुक्त किया गया है, तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर, जो ऑप्शन नंबर सी सही है, आदिल जो सुमरीवाला है इसे नियुक्त किया गया, ठीक, याद रखेंगे। जो विश्व एथलेटिक्स संघ हुआ था इसकी स्थापना 1912 में हुई थी, स्टॉकहोम जो कि स्वीडन में है, और इसके जो अध्यक्ष वर्तमान में है वो सेबेस्टियन है, याद रखेंगे। सेबेस्टियन जो विश्व एथलेटिक्स संघ के अभी वर्तमान में अध्यक्ष हैं, और इसके जो उपाध्यक्ष हैं वो 4 हैं, और जिसके जो इसके भारतीय उपाध्यक्ष अभी बने हैं वर्तमान में आदिल सुमरीवाला बने हैं, तो इसका right answer option number C है, याद रखेंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अगला हमारा पॉइंट ये है कि आईपीएल, जो आईपीएल 2023 की विजेता टीम कौन सी रही, तो ये चेन्नई रही, और आईपीएल महिला जो हुई थी उसकी विजेता टीम मुंबई रही, याद रखेंगे, ठीक है। अगला ये पॉइंट है कि जो ऑपरेशन दोस्त कहाँ चलाया गया, आपसे पूछ सकता है जो ऑपरेशन दोस्त कहाँ चलाया गया, तुर्की और सीरिया के में चलाया गया है, ठीक। आप ये बताइए कि ऑपरेशन जो है देवी शक्ति कहाँ चलाया गया है, कमेंट बॉक्स में बताइए ऑपरेशन देवी शक्ति कहाँ पे चलाया गया है और ऑपरेशन गंगा कहाँ चलाया गया, दोनों पॉइंट को जो कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिए दोनों को, जो दोनों पॉइंट के आंसर कमेंट बॉक्स में दीजिए, ठीक है। चलते हैं आगे बढ़ते हैं। तो चर्चा में रहा जो लूना खाटिया गांव का संबंध किस राज्य से, ये गुजरात में है, ये राज्य, ये जो गांव है गुजरात राज्य में है, ठीक है, लूना खाटिया गांव, ठीक, अभी हाल ही में चर्चा में रहा है। आगे बढ़ते हैं। विश्व टेस्ट चैंपियनशिप 2023 की विजेता टीम अगर पूछे, विश्व जो टे-, टेस्ट चैंपियनशिप 2023 की विजेता टीम रही है वो ऑस्ट्रेलिया रही, ठीक है। किसे हराकर, ये भारत को हराकर ऑस्ट्रेलिया इसमें विजेता टीम बन गई है, याद रखेंगे। चलते हैं आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर हमारा 10 है दोस्तों, 10 है ये है कि हाल ही में जो 15वां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2023 की मेज़बानी में प्रारंभ हुआ है, किसकी मेज़बानी में प्रारंभ हुआ है, इसका जो मेज़बान देश है ये पूछ रहा है कौन है, ठीक है, किसकी मेज़बानी में ये प्रारंभ हुआ है, जो 15वां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन किसकी मेज़बानी में प्रारंभ हुआ है, तो इसका जो राइट आंसर है उसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर है साउथ अफ्रीका, ठीक है। साउथ अफ्रीका, जो साउथ अफ्रीका है ये पहली बार जो पहली पहली बार इसमें जो मेज़बान देश बना है, याद रखेंगे क्योंकि ये पहली बार मेज़बान देश बना है। ये 15वां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन है, याद रखेंगे। इससे पहले जो 14वां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन हुआ था वो चाइना इसका होस्ट देश था, और इससे पहले भारत था, याद रखेंगे। 2022 में चाइना था और 2021 में इसका जो होस्ट देश था वो भारत था, याद रखेंगे क्रम से, ठीक है। स्थापना जो हुई थी इसकी 2001 में हुई थी, जो ब्रिक्स की स्थापना हुई थी 2001 में हुई थी, तब इसका जो बी आर आई सी मतलब जिसमें ब्राज़ील, रूस और इंडिया और चाइना शामिल थे 2001 में, इसमें साउथ अफ्रीका जो शामिल नहीं था। जो 2009 में इसका पहला जो संस्करण हुआ था, ठीक है, 2009 में इसका पहला संस्करण हुआ था, याद रखेंगे। केंत वर्ग जो कि रूस में है, इसका पहला संस्करण हुआ। साउथ अफ्रीका जो इसमें 2010 में शामिल हुआ, ये पॉइंट याद रखेंगे। पूछेगा साउथ अफ्रीका ब्रिक्स में कब शामिल हुआ, तो ये 2010 में साउथ अफ्रीका जो है ब्रिक्स में शामिल हुआ है, याद रखेंगे। चलते हैं आगे बढ़ते हैं। अगला पॉइंट हमारा यह कि जी सेवन दो हज़ार तेईस का होस्ट देश आपसे पूछ सकता है, तो ये जापान इसका होस्ट देश है, मेजबान देश है जापान। जी सेवन दो हज़ार तेईस का होस्ट देश जापान है। और जी सेवन दो हज़ार तेईस का जो जी ट्वेंटी हुआ है, जी ट्वेंटी दो हज़ार तेईस का होस्ट देश मेजबान देश ये भारत है, याद रखेंगे। और जो एस सी ओ दो हज़ार तेईस का मेजबान देश ये, ये भी भारत है। जी ट्वेंटी और एस सी ओ का मेजबान देश 2023 में भारत है, याद रखेंगे। अगर पूछे क्वाड, क्वाड 2023 का मेजबान देश ये जापान है, जापान इसका होस्ट देश है, याद रखेंगे। अगला पॉइंट ये है कि युद्ध क्षेत्र जो सियाचिन में तैनात पहली महिला सैन्य अधिकारी कौन है, तो ये कैप्टन शिवा चौहान है। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखेंगे, सारे पॉइंटों को याद रखेंगे।
कैप्टन सिया चौहान इसका राइट आंसर है। जो प्रवासी भारतीय सम्मेलन हुआ था 2023 में, इसमें जो मेज़बान था, जो मेज़बान था इंदौर, जो मध्य प्रदेश में है, इसमें जो इसका आयोजन किया गया है, ठीक, यहाँ पे। तो अगला पॉइंट यह है कि दक्षिण अफ्रीका में आयोजित यू नाइनटीन महिला टी ट्वेंटी जो विश्व कप 2023 की विजेता टीम कौन सी है? तो ये भारत रही है। किसे हराकर? इंग्लैंड को हराकर भारत इसकी विजेता टीम बन-, बनी थी, ठीक है। तो बस आज का जो वीडियो है यहीं तक दोस्तों। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, अपने दोस्तों तक शेयर करें, सब्सक्राइब करें। बस आज का वीडियो यहीं तक, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।